नमस्कार, मैं डॉक्टर Vipin Bansal, vastu consultant. मैं हमेशा ही आप लोगों के लिए नए नए विषय पर वीडियो बनाता रहता हूं और आज फिर मैं आपके लिए एक और नया विषय लेकर आया हूं। आपका अपना गाड़ियों का Showroom है और आपका Showroom अच्छा नहीं चल रहा, आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं। कहने के लिए तो गाड़ियों का Showroom है, पर्सनल व्हीकल का Showroom है, हर व्यक्ति को दिखने में तो बहुत बड़ा सेटअप लगता है, लेकिन उस सेटअप को मेंटेन करने के लिए उसी ओनर को मालूम होता है कि उसके खर्चे किस तरीके से मीट हो रहे हैं। जितने भी बड़े-बड़े Showroom हैं, बहुत सारी जगह ऐसा देखने में आता है कि उनके अपने खर्चे भी नहीं निकल पाते हैं, यानी Showroom के जो अपने खर्चे हैं वो भी प्रॉपर तरीके से नहीं निकलते। तो मैं आज आपको गाड़ियों के Showroom के बारे में जानकारी देना चाहूँगा। आपका अपना गाड़ियों का Showroom है और आपका अपना जो Showroom है वो साउथ फेसिंग दक्षिण मुखी है। तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आपने अपने Showroom में सिर्फ छोटे से दो उपाय करने हैं। अगर ये उपाय आप अपने यहाँ पर कर लेते हैं तो मेरा अपना ये मानना है कि आपकी गाड़ियों की Sale प्लस हो जाएगी और आपके Showroom के जो खर्चे मीट नहीं हो रहे वो खर्चे भी मीट होने शुरू हो जाएंगे। सिर्फ आपने दो उपाय करने हैं। सबसे पहले तो आपने करना क्या है, जो आपका अपना फ्रंट का भाग है, आगे का भाग है, यानी जहाँ से आपके Showroom की एंट्रेंस होती है, यदि वहाँ पर आपने फुटमैट ब्लू कलर का, ब्लैक कलर का डाला हुआ है, ग्रे कलर का फुटमैट डाला हुआ है, कारपेट डाला हुआ है, तो मेरा अपना ये मानना है कि आपके यहाँ Sale अच्छी नहीं हो सकती। यदि आपके यहाँ Sale अच्छी भी है तो आपके खर्चे पूरे मीट नहीं होते, आपके Showroom के सारे खर्चे नहीं निकलते। फिर भी आपको Showroom को चलाने के लिए उसमें पैसा इन्वेस्ट करना पड़ता है। तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि जो आपके यहाँ Showroom में फ्रंट में जो कारपेट बिछाया हुआ है, जो फुटमैट डाला हुआ है, वो रेड कलर का डालेंगे तो मेरा अपना ये मानना है कि आपकी Sale प्लस हो जाएगी, आपका Showroom प्रॉफिट देना शुरू कर देगा। सिर्फ अकेला एक काम करने से, फ्रंट के भाग में रेड कलर का कारपेट बिछाने से, फुटमैट डालने से। ऐसे ही जब आप अपने Showroom में अंदर एंट्री करते हैं, बाहर से अंदर आते हैं, तो आपका जो फ्रंट का भाग है वो आपका साउथ डायरेक्शन का बनता है। तो आप अपने फ्रंट के भाग में रेड कलर की गाड़ी डिस्प्ले के लिए जरूर लगाएं। साउथ ईस्ट में भी रेड कलर की गाड़ी लगा सकते हैं आप, साउथ वेस्ट में भी रेड कलर की गाड़ी लगा सकते हैं। और आगे की गाड़ी आपकी बड़ी होनी चाहिए, हैवी होनी चाहिए। आपके पास Hyundai company का Showroom है या मारुति का है या महिंद्रा का है या tata का है या ford का है या mercedes है या BMW है या ऑडी है या जैगवार है, या लैंड रोवर है, आपके पास किसी भी कंपनी का Showroom है और आपके खर्चे मीट नहीं हो रहे, तो जैसे मैंने आपको बताया, सबसे पहले तो फुटमैट, बाहर का कारपेट का कलर चेंज करें, उसके बाद गेट से एंट्री करते हैं लेफ्ट में भी और राइट में भी रेड कलर की गाड़ियाँ लगाएं। उसके बाद जो आपके बैक साइड में, यानी जो बिल्कुल सामने आपने डिस्प्ले की हुई है, यदि वहाँ पर रेड कलर की गाड़ियाँ हैं तो आप उन गाड़ियों को वहाँ से ज़रूर हटाएं, क्योंकि जब आपका South Facing Showroom है तो आपके जो बैक साइड में है वो नॉर्थ वॉल बनती है, वहाँ पर आप वाइट कलर की, ब्लू कलर की, ब्लैक कलर की गाड़ी लगाएंगे तो आपके Showroom से गाड़ियों की Sale अच्छी होनी शुरू हो जाएगी। ऐसे ही आपके ईस्ट के भाग में यदि ब्लैक कलर की गाड़ी खड़ी हुई है या ग्रे कलर की गाड़ी खड़ी हुई है, उन गाड़ियों को ईस्ट की वॉल से हटाकर वेस्ट की वॉल पर डिस्प्ले करें। और जो गाड़ियां आपकी वेस्ट में खड़ी हैं उनमें ग्रीन कलर है या ऑरेंज कलर है या वायलेट कलर है, तो उन गाड़ियों को आप वहाँ से हटाकर ईस्ट में यानी पूर्व दिशा में लेकर आएंगे। तो मेरा अपना ये मानना है कि आपके Showroom में गाड़ियों की Sale अच्छी होनी शुरू हो जाएगी। जितना कस्टमर आपके यहाँ गाड़ी देखने के लिए आएगा, ज़्यादातर कस्टमर आपके यहाँ से सेटिस्फाई भी होकर जाएगा और आपके यहाँ से गाड़ी लेकर भी जाएगा। ऐसा होने से आपके Showroom के खर्चे मीट होने शुरू हो जाते हैं, आपके Showroom के खर्चे निकलने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि Showroom को चलाने के लिए ओनर को ही मालूम होता है कि कितना बड़ा सेटअप होता है और कितनी ज़्यादा अमाउंट Showroom को चलाने के लिए लगती है। आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं तो ये छोटे-छोटे उपाय अपने यहाँ पर ज़रूर करके देखें। मेरा अपना Vastu Shastra में 23 सालों का अनुभव रहा है और मैंने अपने इन 23 सालों में बहुत सारे शोरूम्स की विज़िट किया, कुछ नए तैयार कराए, कुछ पुरानों में कंसल्टेंसी दी और जैसे उन्होंने अपने यहाँ पर चेंज किया तो उनके यहाँ अच्छे रिजल्ट आने शुरू हो गए। आप भी चाहते हैं कि आपके यहाँ Sale अच्छी हो, आपके खर्चे मीट हो, तो आप ये छोटे-छोटे उपाय ज़रूर करें। और उसके बाद आपको लगता है कि अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं और आप मुझे अपने यहाँ इनवाइट करना चाहते हैं तो आप अपने Showroom पर vastu विजिट के लिए इनवाइट कर सकते हैं। मैं हमेशा ही आपको Vastu Shastra के साथ-साथ अपने अनुभव की जानकारी देता रहता हूँ। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।